जय हिंद दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल SAHANI TODAY में। मैं Hareram Sahni। आज हम आपको Time and Work का पार्ट फोर पढ़ाएंगे। इससे पहले हम तीन वीडियो अपलोड कर चुके हैं, अगर आप नहीं देखे हैं तो जाकर देख लीजिएगा, मेरे चैनल पर उपलब्ध है। चलिए हम टाइप फोर स्टार्ट करते हैं। आज टाइप फोर में है ए तथा बी मिलकर किसी काम को छत्तीस दिन में करते हैं, बी तथा सी मिलकर उसी काम को चौबीस दिन में करते हैं और ए तथा सी मिलकर उसी काम को अठारह दिन में करते हैं। चलिए हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। ए और बी मिलकर छत्तीस दिन में, बी और सी मिलकर चौबीस दिन में, ए और सी मिलकर अठारह दिन में करते हैं। तीनों का एलसीएम लीजिए। चलिए तीनों का एलसीएम लीजिए। एलसीएम कितना होगा? छत्तीस, चौबीस और अठारह का एलसीएम होगा बहत्तर, बहत्तर होगा एलसीएम। छत्तीस से भाग दीजिए, छत्तीस दूनी बहत्तर, चौबीस से चौबीस तीन बहत्तर और अठारह से अठारह चौक बहत्तर। अब कह रहा है कि ए अकेला उसी काम को कितने दिन में करेगा। देखिए ए की एफिशिएंसी सभी को जोड़ दीजिए, सभी को जोड़े हैं तो two A plus B plus C की एफिशिएंसी कितना हुआ? चार दो छः दो सॉरी तीन दो पाँच, पाँच चार नौ। तो केवल ए प्लस बी की efficiency A plus B plus C की एफिशिएंसी कितनी हुआ, कितना हुआ है sorry A plus B plus C की एफिशिएंसी कितना हुआ तो नौ बटा दो, यानी इतना ही रहने दीजिए। अब बोल रहा है कि ये काम को करेगा, यानी बी प्लस सी को हटा दीजिए, केवल ए को रखना है, ए की एफिशिएंसी से हमको निकालना है। तो बी प्लस सी की एफिशिएंसी कितना है, बी प्लस सी की एफिशिएंसी तीन दिया गया है, तो इसमें से तीन घटा दीजिए, ए की एफिशिएंसी कितना होगा, ए की एफिशिएंसी कितना होगा नौ बटा दो, यानी total efficiency A plus B plus C की, और इसमें से बी प्लस सी की एफिशिएंसी घटा दीजिए कितना तीन, यानी अब एलसीएम लीजिए तो तीन दूनी छः हुआ, तीन दूनी छः, नौ में से छः गया यानी तीन, यानी ए बराबर तीन बटा दो, ए की एफिशिएंसी हो गया। तो ए कितने दिन में काम करेगा, टोटल वर्क ए कितने दिन में काम करेगा, तो टोटल वर्क कितना है बहत्तर, एलसीएम जो होता है वही टोटल वर्क होता है, और बटा ए की एफिशिएंसी यानी तीन बटा दो, बटा में जो दो है ऊपर चला जाएगा, तीन से कितने दिन में कटेगा, तीन दूनी छः, तीन चौका बारह, छब्बीस सॉरी चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, यानी फोर्टी एट दिन में काम को कर देगा ए। चलिए आज टाइप फोर हो गया। और टाइप फाइव को आज ही हम बताएंगे इसी वीडियो में। ऐसे ऐसे थोड़ा लंबा लंबा वीडियो करेंगे, दस दस मिनट का या पाँच मिनट का, ताकि आपको देखने में सहूलियत हो। चलिए दूसरा टाइप, चलिए ये पांचवा टाइप है और इसमें है कि ए तथा बी किसी काम को क्रमशः चौबीस दिन तथा चालीस दिन में करते हैं। ए ने काम शुरू किया और उसने सिर्फ अठारह दिन ही काम किया, तो बताइए शेष काम को यानी बचे हुए काम को बी अकेला कितने दिन में करेगा। चलिए बनाते हैं उसी तरह पुराने मेथड एलसीएम द्वारा। ए प्लस बी कितने दिन में, सॉरी अलग अलग दिया गया है। ए चौबीस दिन में, बी चालीस दिन में, दोनों का एलसीएम लीजिए, कितना होगा आठ तीन का चौबीस, आठ पाँच चालीस, पाँच तीन पंद्रह, आठ बीस, सात सौ, एक सौ बीस होगा। चौबीस पचे चार तीन बारह। अब देखिए अब क्या बोल रहा है कि ए ने काम शुरू किया और अठारह दिनों तक काम किया है। ए ने काम शुरू किया है यानी ए की एफिशिएंसी कितना हुआ पाँच, और कितने दिन तक काम किया है अठारह दिन तक, और बचा हुआ काम कौन करेगा बी, कितने की एफिशिएंसी से, तीन के एफिशिएंसी से, और कितने दिन काम किया पता नहीं, मान लीजिए एक दिन काम किया, और टोटल काम हो गया कितना दिए हुआ हुआ काम, टोटल काम खत्म हो गया कितना एक सौ बीस, अठारह पच्चीस नब्बे प्लस थ्री एक्स बराबर एक सौ बीस हुआ। नब्बे इधर प्लस में उधर जाकर माइनस में हो जाएगा, थ्री एक्स बराबर एक सौ बीस माइनस नब्बे बराबर नौ तीन बारह यानी तीस, तो एक्स थ्री एक्स बराबर कितना हुआ तीस, तो एक्स बराबर कितना होगा तीस बटा तीन यानी दस, दस दिन में शेष कार्य को बी कर देगा। ऐसे ऐसे हम वीडियो पढ़ाते रहेंगे आपको। Time and Work का पार्ट वाइज पार्ट आपको टाइप बाय टाइप हम पढ़ा देंगे पूरे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए। चलिए इस क्वेश्चन को एक और मेथड से हल करते हैं। चलिए इसको एक और मेथड से आपको बताते हैं। आप ऐसे नहीं बनाना चाहते तो एक और मेथड लीजिए। मान लीजिए कि ए अठारह दिन काम करके चला गया, आप ये मानिए कि बी भी अठारह दिन ही काम किया उसके साथ ही, तो दोनों के एफिशिएंसी कितना हुआ पाँच और तीन आठ, आठ के एफिशिएंसी से अठारह दिन अगर काम करते हैं दोनों तो अठारह आठ चौवालीस सौ, एक सौ चौवालीस हुआ। टोटल काम इतना हो गया। और टोटल काम हमें दिया कितना है, हमारा आया कितना है, एक सौ बीस आया है, तो कितना अधिक हो रहा है देखिए आप, एक सौ बीस इसमें से घटा लीजिए तो कितना अधिक होगा, चौबीस काम, चौबीस काम अधिक हो गया। और कितने की एफिशिएंसी से कौन लगा है, देखिए इसमें तीन की एफिशिएंसी वाला जो बी है उसको सपोर्ट करने वाले वो साथ दे रहा है, तो आठ दिन एक्स्ट्रा चला जा रहा है। और टोटल ये अठारह दिन में काम कर रहा है, तो उसमें से आठ दिन घटा दीजिए तो दस आंसर हो जाएगा। यानी आप इससे ना बनाकर इसे ही बनाएगा, ये वाला बेटर रहेगा हमारे तरीके से। ऐसे ऐसे वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए। धन्यवाद। चलिए टाइप पाँच में ही एक और क्वेश्चन का अध्ययन करते हैं हम। बोल रहा है ए किसी काम को बीस दिनों में तथा बी उसी काम को पच्चीस दिनों में पूरा करता है, तो बी अकेला दस दिनों तक काम करके छोड़ देता है, तो बताइए कि शेष काम को ए कितने दिन में पूरा करेगा। देखिए ए कहता है बीस दिन में, बी करता है पच्चीस दिन में, दोनों का एलसीएम लीजिए कितना होगा, पच्चीस चौका सौ, बीस से डिवाइड करेंगे बीस पच्चीस सौ, पच्चीस चौका सौ। अब क्या बोला है कि बी दस दिनों तक काम करता है, तो देखिए बी की एफिशिएंसी कितना है, चार, चार के हिसाब से काम करता है दस दिनों तक, कितना काम हुआ, चालीस काम हुआ। टोटल काम कितना है, सौ, सौ में से घटाइए चालीस काम हो गया है, बचा कितना है, साठ काम, साठ काम हमारे पास बचा है। और अब, अब हमें करना क्या है, को बोल रहा है कि ए शेष काम को कितने दिन में करेगा, शेष काम कितना है साठ, साठ काम को कौन करेगा, ए करेगा। कितने की एफिशिएंसी से, पाँच की एफिशिएंसी से, कितने दिन में, बारह पच्चीस साठ, बारह दिन में। That answer. ऐसे ऐसे वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए। धन्यवाद। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट ब्लॉग में। डेली हम वीडियो बनाते हैं, आप हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए। जय हिंद।